माराष्ट्र रेल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन द्वारा पुणे और नासिक के बीच एक broad gauge semi high speed rail corridor बनाने की योजना है। 24 स्टेशनों के साथ 231 किलोमीटर लंबी यह लाइन पुणे और नासिक के बीच यात्रा के समय को 8 घंटे से घटाकर 2 घंटे से कम कर देगी। कई गेजों के कारण परिचालन संबंधी असंगतियों ने भारतीय रेलवे को प्रोजेक्ट यूनिगेज को आक्रामक रूप से लागू करने और देश में ब्रॉडगेज अपनाने के लिए प्रेरित किया। हालाँकि रोलिंग स्टॉक कंपनियों और अन्य निहित स्वार्थों के कारण भारत में मेट्रो रेल कंपनियों ने स्टैंडर्ड गेज को अपनाया। वास्तव में Mumbai Ahmedabad high speed railway, जिसे मूल रूप से ब्रॉडगेज के रूप में योजनाबद्ध किया गया था, अब रोलिंग स्टॉक कंपनियों के दबाव पर फिर से स्टैंडर्ड गेज में बनाया जा रहा है। मैं आशा करता हूँ कि बेहतर समझ बनी रहेगी और Pune Nashik line broad gauge पर ही रहेगी। लाइन में 250 किलोमीटर प्रति घंटे की डिज़ाइन टॉप स्पीड होगी और रेलगाड़ियों को 160 से 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलाने की उम्मीद है। रोलिंग स्टॉक में छह रेक होंगे और हर रेक में छह डिब्बे होंगे जो एक दिन में 48 यात्राएँ करेंगे और 450 यात्रियों को परिवहन करेंगे। Train 18 का मूल विन्यास चार कार है। यह छह कारों को शामिल करने के लिए उपयुक्त रूप से संशोधित किया जा सकता है, लेकिन आंतरिक मतभेदों के चलते Train 18 लगभग पटरी से उतर गई है। यह संभव है कि रेक की आपूर्ति के लिए विदेशी विक्रेताओं से संपर्क किया जा सकता है। यह प्रोजेक्ट 2024 तक पूरे होने की संभावना है।